अगर आप किसी की भी बातें मोटिवेशन या बहुत कहानियाँ बना के कोई बेच रहा है तो वो चीज़ अगर लेके जा रहे हो तो आप बिजनेस में 99 परसेंट फेल हो गए, क्योंकि आप उनकी बातें लेके जा रहे आप कलेक्शन नहीं लेके जा रहे। बारह लाख रुपए का एक होर्डिंग मिलता है सूरत में, ऐसे यहाँ पे लोग बहुत से होर्डिंग लगाते हैं ऑटो पे, ठीक है, मार्केटिंग करनी चाहिए, लेकिन जब वो ओवर फंड मार्केटिंग होती है तब कहीं ना कहीं हमारे कस्टमर से वो पैसा वसाते हैं। रात का समय साढ़े दस बज चुके हैं, लेकिन अभी मैं कुछ वीडियो देख रहा था तो मुझे ये समझ में आया कि ये चीज़ें आपसे शेयर करनी चाहिए। वेराइटी पे फोकस करिए, उधर जाके आप यहाँ का जो भी आपका मोटिवेशन होगा उसकी बातें आपको बेचनी नहीं, वहाँ आपको बेचना है कलेक्शन। तो मेन फंडा क्या है, कलेक्शन का है। और कोई भी चीज़ अगर आप जाते हो तो अगर ये चीज़ वहाँ पे सात सौ रुपये की मिल रही है और लीला फैशन अगर आपको छः सौ रुपये में ऐसी सब चीज़ें दे रहा है तो हमें मोटिवेशन से क्या लेना देना, हमको तो जहाँ माल सस्ता मिलेगा भैया हम वहाँ माल लेंगे। दोस्तों नमस्कार, वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, सूरत के अंदर की बात कर रहा हूँ मैं। जैसे कि हर जगह स्कैम स्कैम स्कैम, वीडियो मैं आपकी सावधानी के लिए बनवा रहा हूँ, क्योंकि जस्ट मैंने अभी एक कुछ वीडियो क्लिप देखी और मेरे कस्टमर्स की कुछ कंप्लेंट्स थी, तो वो कंप्लेंट्स वीडियो से बहुत मिल रही थी, तो सोचा कि आपके लिए, आपकी अच्छाई के लिए मैं आपके लिए वीडियो बना दूं। जैसे कि पार्सल है, सूरत में तो दो चीज़ बहुत फेमस है, diamond and textile. Textile is the biggest factory Surat के अंदर, इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है टेक्सटाइल का कपड़ा, मतलब वो कोई भी हो। पार्सल आपको दिखने में सब सेम दिख रहे हैं। कस्टमर्स यहाँ पे आ, माल बहुत दूर से आता है, माल बुकिंग करके चला जाता है एक ट्रस्ट लेवल के ऊपर। लेकिन यहाँ पे कुछ दुकानदार अपनी बहुत बड़ी बड़ी स्कीमें लेके आते हैं। स्कैम मतलब मैं बोल सकता हूँ कि आपको एक तरह से मतलब वो फंसाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे आप कलर्स देख रहे होगे, सभी कलर्स आपको लाल दिख रहे होगे, लेकिन आप अगर आते हो तो लाल कस्टम कस्टमर्स का एक फोकस होता है कि हमने लाल चीज़ ली। एग्जाम्पल के लिए लाल के अंदर यहाँ पे आपको चार डिज़ाइन मैंने दिखाई है, जो चार डिज़ाइन बिल्कुल पूरी की पूरी अलग होने वाली है। ये देखो, एक डिज़ाइन ये हो गई सोलह सौ पचास रुपये की, एक डिज़ाइन ये हो गई सत्रह सौ पचास रुपये की, फिर ये सीधी आ जाती है सात सौ पचास रुपये की, ठीक है, और ये आती है सीधी आपको ग्यारह सौ पचास रुपये की। ये चारों के चारों डिज़ाइन अलग है, कलर्स इनका एक ही है, लाल कलर। कस्टमर यहाँ पे आता है, लाल कलर उनके माइंड में होता है कि हमने लाल कलर की कुछ चीज़ ली है। तो बहुत से कस्टमर्स यहाँ पे कैसा होता है कि आते हैं, माल लिखवाते लाख, दो लाख, तीन लाख, पाँच लाख। और बहुत सी सोशल मीडिया के पेजेस में देखता हूँ सूरत के आए दिन वीडियोस अपलोड होते रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपके साथ स्कैम तो नहीं हो रहा है, या तो आप कहीं गलत जगह पे माल तो नहीं ले रहे हो, या तो आप कहीं गलत जगह फंस तो नहीं रहे हो।
कोई कोई स्कैम ऐसा होता है कि आप उनकी मीठी मीठी बातों को सुन के एज अ मोटिवेशन स्पीकर्स आप उनको आइडल मानते हो। जैसे कि कपड़े के अंदर भी बहुत से यहाँ पे मोटिवेशन वीडियोस बनते हैं सूरत के अंदर। आए दिन आपको लगातार आप एक घंटे में वीडियो देखेंगे तो हज़ारों वीडियो आपके सामने आ जाएगी। आप कहीं किसी की मीठी की बातों में आके आप सूरत आ जाते हो, आपकी जमा पूंजी लेके या आपका जो भी सेविंग आपने किया होता है वो लेके आप आ जाते हो सूरत। तो एक हिसाब से वो स्कैम होता है आप किसी की मीठी की बातों में फंस जाते हो। एज अ वेराइटीज़ उनके पास कुछ अवेलेबल नहीं रहता है, ना क्रिएशन रहता है, ना आर्टिकल रहता है और कहीं ना कहीं आपको वो चीज़ें महँगी मिलती है क्योंकि आप आ, उसके धुन में इतने मगन हो चुके होते हैं कि आपको उसके अलावा कुछ भी नहीं दिखता है। क्यों नहीं दिखता है? क्योंकि उन्होंने वो सब चीज़ों के लिए कोर्स किए होते हैं, मार्केटिंग की होती है, एजुकेशन उनकी फील्ड ली होती है, ट्यूशन्स क्लासेस वो सब लगाते हैं। तो ये सब चीज़ें आप उनकी अच्छी अच्छी जो बातें वो बाहर से सीख के आते हैं उनकी आ, आप उनके चक्कर में आके माल लेके जाते हैं। अदर आप कोई भी शॉप उनके रेट में कंपेयर करते नहीं हो, क्योंकि आप वो चीज़ में मतलब आपकी जगह मैं भी रहूँगा तो एक बार कंफ्यूज हो जाऊँगा, क्योंकि मैं कंटिन्यू आपकी वीडियो देखता हूँ या तो आप जो समझाते हैं उनका समझाने का तरीका अलग होता है। तो मैं क्या करता हूँ, उनके यहाँ जाके एक कुछ दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख, दो लाख का माल जो भी है मैं परचेस करता हूँ एज ए कस्टमर्स। लेकिन हम क्या करते हैं कि दूसरी जगह वो चीज़ कंपेयर नहीं करते। तो कंपेयर करने के लिए आपको वो एक हिसाब से स्कैम रचा गया है। जैसे मार्केटिंग करना चाहिए, लेकिन मार्केटिंग का भी एक लिमिटेशन होता है कि हम अगर मंथली अगर पाँच करोड़ की सेल कर रहे हैं तो हमारा प्रॉफिट अगर पंद्रह टका है तो हम उसमें पाँच टका, तीन टका या दो टका उसमें हम मार्केटिंग में खर्चा कर सकते हैं। क्योंकि अगर हम ज़्यादा खर्चा करने जाएगी तो कंपनी लॉस में हो जाएगी। तो कंपनी अगर लॉस में होती है तो हमें वही फंड हमारे जो कस्टमर्स आते हैं बाहर से उनसे वसूला जाता है। तो ज़्यादा जो मार्केटिंग करता है वो भी एक स्कैम रहता है। जैसे कि सूरत में आप आओगे तो आपको स्टेशन पे उतरते ही बहुत बड़े बड़े होर्डिंग दिख जाएगी। होर्डिंग की कॉस्ट आती है ईयरली ट्वेल्व लैक्स, बारह लाख रुपए का एक होर्डिंग मिलता है सूरत में। ऐसे यहाँ पे लोग बहुत से होर्डिंग लगाते हैं ऑटो पे। ठीक है, मार्केटिंग करनी चाहिए, लेकिन जब वो ओवर फंड मार्केटिंग होती है तब कहीं ना कहीं हमारे कस्टमर से वो पैसा वसूला जाता है। और आप वो मार्केटिंग के चक्कर में सीधा वहाँ गए, उनकी स्कीम रहती है, वहाँ पे आप जाके माल परचेस कर लेते हो। उनका सेटअप लगाया होता है बहुत बड़ा, बहुत बड़ी जगह में, और आप भी समझते हो कि जितना बड़ा जगह, जितनी बड़े एम्प्लॉयज़, उतना बड़ा खर्चा, और वो खर्चा सीधा कस्टमर्स पे इफेक्ट करता है। कुछ मैं आपको साड़ी के रूप में दिखा देता हूँ कि यहाँ पे ऐसी भी चीज़ होती है कि जैसे मैं आपको बता देता हूँ, चलो एग्जाम्पल के लिए मैं अभी दो सैंपल लाया था।
ये देखिए, ये दिखने में आपको दूर से एक एक जैसे दिख रहे होंगे, लेकिन मैं कस्टमर्स को अगर ये चीज़ दिखा रहा हूँ यहाँ पे, जैसे कि ये पाँच सौ रुपये की चीज़ है, ठीक है, पाँच सौ रुपये में मैंने आपको चीज़ दिखाई। फिर बहुत से लोग अपना खर्चा मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं, डेढ़ सौ रुपये वाला साड़ी, पाँच सौ और डेढ़ सौ दूर से दिखने में एक जैसा होगा, लेकिन ये डेढ़ सौ वाला आपको शायद आ जाता होगा, लेकिन आप कहीं ना कहीं वीडियो में इतने मतलब मगन हो चुके होते, या तो फिर किसी को आइडल मान के आप आते हो, बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ सुना रहा है कोई, मोटिवेशंस अच्छे अच्छे रिकॉर्ड्स बना रहा है, लेकिन आप कहीं ना कहीं वैरायटीज़ कंपेयर करिएगा। और वैरायटीज़ में कैसा है कि हमको अगर टेक्सटाइल रिलेटेड कोई बिजनेस करना है दोस्तों, तो हमको क्या है कि वैरायटीज़ पे डिपेंड करना चाहिए। हम किसी की बातें सुन के मोटिवेशन होते, अच्छी बात है, लेकिन कहीं ना कहीं उस पर आप रिसर्च करिए कि आप कौन सी फील्ड में जा रहे हो। अगर आप टेक्सटाइल की फील्ड में हो तो मेरे हिसाब से आपको कैसा है कि कोई भी आपकी बातें काम में आने वाली नहीं है। आपको अगर टेक्सटाइल से रिलेटेड बिजनेस करना है तो केवल आपको वैरायटीज़ काम में आएगी दोस्तों। अगर आप बिजनेस दुकान या कोई भी छोटा मोटा शॉप या शोरूम करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से आप केवल वैरायटी पे फोकस करिए। उधर जाके आप यहाँ का जो भी आपका मोटिवेशन होगा उसकी बातें आपको बेचनी नहीं, वहाँ आपको बेचना है कलेक्शन। तो मेन फंडा क्या है, कलेक्शन का है। तो आप अगर कलेक्शन लेके जाते हो सूरत से तो बेटर है। अगर आप किसी की भी बातें मोटिवेशन या बहुत कहानियाँ बना के कोई बेच रहा है तो वो चीज़ अगर लेके जा रहे हो तो आप बिजनेस में 99% फेल हो गए, क्योंकि आप उनकी बातें लेके जा रहे, आप कलेक्शन नहीं लेके जा रहे। कलेक्शन के लिए दम होना चाहिए जो श्रीलीला फैशन आपको एक से बढ़कर एक आर्टिकल, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप कलेक्शन हमारे यहाँ देखिए, लेकिन आप कोई मोटिवेशन स्पीकर सुन के आते हो तो उनके भी स्कैम होते हैं, आप उनकी भी बातें दूसरी दुकान में जाके उनके रेट तो एग्जैक्टली कंपेयर तो कर सकते हो कि अगर आप किसी की बहकावा में जा रहे हो, मार्केटिंग फंडा देख के आप अगर किसी के यहाँ जा रहे हो तो आप कंपेयर कीजिए, वहाँ पे जाइए, वहाँ के रेट पूछिए। और कोई भी चीज़ अगर आप जाते हो तो अगर ये चीज़ वहाँ पे सात सौ रुपये की मिल रही है और लीला फैशन अगर आपको छः सौ रुपये में ऐसी सब चीज़ें दे रहा है तो हमें मोटिवेशन से क्या लेना देना, हमको तो जहाँ माल सस्ता मिलेगा भैया हम वहाँ माल लेंगे। तो यही छोटी बात मैं आपको समझाने आया था। अगर वैरायटीज़ में आपको डील करना है तो लीला फैशन में आइए, और अगर आपको किसी की मीठी बातें या आपको इमोशन से कोई खेल रहा है या आपकी कमजोरी लेके वो आपको यहाँ बुला रहा है या आप कहानी सुन के आते हो तो आपको माल महंगा मिलेगा गुरुजी, सही बता रहा हूँ। बाकी आपके हाथ में कंपैरिजन मेरे हिसाब से करना चाहिए। अगर आप टेक्सटाइल से जुड़े हो तो आपको वैरायटीज़ देखनी चाहिए, चीज़ें देखनी चाहिए कि हम कौन से इसमें चल रहे हैं। अगर आप लेटेस्ट वैरायटीज़ लेके जा रहे हो तो आपको बातें या मोटिवेशन की कोई ज़रूरत नहीं। बाज़ार में वैरायटीज़ बिकती है, बातें नहीं बिकती है। सोशल मीडिया का ज़माना है, आप वीडियो का अच्छी तरह से उसका उपयोग करिए, लेकिन आप अगर किसी की कहानी या किसी का मोटिवेशन या किसी की आप मार्केटिंग देख के अगर जा रहे हो तो आप रेट कंपेयर करिए गुरुजी, मैं सीधा बोल रहा हूँ। अगर आपको वैरायटीज़ और आर्टिकल में डील करना है तो श्री लीला फैशन में आइए, आपको एक लाख पच्चीस हज़ार डिज़ाइन में हम डील करते हैं। माल आपके सामने, जैसे कि आप देख रहे हो कि आपके सामने पैक होगा, बड़ी कंपनी है और आपको बड़ा माल या अच्छी अच्छी डिज़ाइन, आपको इतनी सारी डिज़ाइन है मेरे पास, आप देख सकते हो कि एक ही फैब्रिक्स के अंदर देखो, और एक एग्जांपल देता हूँ, एक ही फैब्रिक्स के अंदर हमने कम से कम पाँच और ये छः और एक और एक है सात डिज़ाइन हमने लॉन्च की है। उसी तरह का ये सेम फैब्रिक है जिसके अंदर हमने दस डिज़ाइन लॉन्च की हुई। देखने में एक जैसा लगता है गुरुजी, लेकिन क्या है कि जो डिज़ाइंस में फेरफार होता है, डिज़ाइंस आपको चेंज होती है। तो ये सब चीज़ें हर जगह आपको कोई भी सिटी में जाओ, कहीं भी कुछ भी, अगर सूरत में डायमंड एंड टेक्सटाइल का जन्म होता है तो हर जगह हर सिटी में कुछ ही आ, कुछ नई नई चीज़ों का जन्म होता है। हर जगह आपको स्कैम मिलेंगे, लेकिन आपको समझना है तो आपको कंपेयर करना पड़ेगा। अदर शॉप अगर आप किसी की वीडियोस देख के आ रहे हो तो अच्छी बात है, सूरत में वेलकम है, लेकिन वो आपको महंगा या सस्ता दे रहा है, उसके लिए आपको अदर कंपनी में आपको रेट कंपेयर करना ही पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा। आज अगर आप अच्छी वीडियो देख के जा रहे हो तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप दूसरी जगह तो रेट ट्राई कर सकते हो। हमारी जनता बहुत भोली होती है और आजकल के जो मोटिवेशंस, जो डायलॉग बने, वो कहीं ना कहीं देख के फंस रही है। तो सूरत अगर आप आते हो तो पहले तो आपको स्टेशन पे ही ऑटो वाला मिल जाएगा, वो बोलेगा हमारी फैक्ट्री में चलो। ये पहला स्कैम हो गया। दूसरा स्कैम सूरत के अंदर आप ऐसे है कि आप जहाँ भी जाओगे तो यहाँ पे आपको ब्रोकर्स परेशान करेंगे कि हमारी दुकान में ले लो, आओ, उनका सब कमीशन रहता है, वो स्कैम हो गया। फिर एक मार्केट का बहुत बड़ा फंडा है, मार्केटिंग में जो इन लोगों ने अनाप शनाप खर्चे की हुई है वो स्कैम हो गया, क्योंकि आप जहाँ देखोगे वहाँ मार्केटिंग एक ही बंदे का दिखेगा तो कहीं ना कहीं आपका माइंड डाइवर्ट हो ही जाएगा, वो एक स्कैम है। और यहाँ पे सूरत में क्लासेस ली जाती है मीठा बोलने की, लेकिन मैंने जहाँ तक सुना है, हमारे पूर्वजों से सुनते आए, मीठा हानिकारक होता है, ध्यान रखना।
शुगर बहुत हानिकारक होती है तो मीठी बातों से भी बचिए। लेकिन अगर आप बिजनेस पर्पज से आ रहे हो तो मेरे हिसाब से आप जो कंपनी में जाना चाहते हो जाओ, लेकिन आप कहीं ना कहीं रेट कंपेयर कर करिए बिना माल मेरे हिसाब से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आपका दो पैसे का फ़ायदा होगा। मेरे यहाँ तो कस्टमर्स की कोई कमी नहीं है, बहुत से कस्टमर्स आते हैं, रात का समय है, साढ़े दस बज चुके हैं, लेकिन अभी मैं कुछ वीडियो देख रहा था तो मुझे ये समझ में आया कि ये चीज़ें आपसे शेयर करनी चाहिए। ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें आपके सामने लाता रहूँगा दोस्तों, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। वैरायटीज़ अगर देखनी है तो लीला फैशन में अवश्य एक बार हमें भी मौका दीजिए। बहुत सारी चीज़ें अल्टीमेट चीज़ों में हम डील करते हैं, जैसे कि आपके सामने देख सकते हो लहंगे भी मिल जाएंगे आपको। लहंगा ढाई सौ रुपये से स्टार्ट है, कुर्ती सिक्सटी फाइव रुपीज़ से स्टार्ट है, साड़ी मेरे पास नाइन्टी नाइन रुपीज़ से स्टार्ट है। पार्सल आपके सामने है, जितना चाहे उतना माल आप ले सकते हो। और ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी चाहिए तो स्क्रीन पे नंबर से कमेंट्स करिए, वैरायटीज़ देखिए, हर चीज़ यहाँ पे आपको मैन्युफैक्चरिंग रेट्स में मिल जाएगी। और विजिट करना चाहते हो तो कॉल करके आना, ऐसी प्यार बनाए रखिए। Thank you so much.